आपके स्क्रीन के सामने आपको एक फोटो देख रही होगी और मुझे लगता है कि आप लोगोंनेano इनका नाम जरूर सुना होगा आप लोगोंने इने मूवियों में जरूर देखा होगा और आपने राजनीती में भी देखा होगा इने यह सत्त्रोगन सिन्हा और अभी खबर यह आ रही है कि TMC यानि कि ममता बनर जी की पाइटी की तरफ से यह पश्चे मंगाल की जो आसन सोल सीट है जहां उपचुनाओ होना है आपने देखा हुगा कि कुछ समय पहले सुप्रियों में जो बाबुद सुप्रियों थे इन्होंने इश्टीपा दिया थ उस सीट से इसलिए वो खाली सीट है और आप सभी को मालू है कि जब उपचुनाओ होते हैं कोई सीट खाली हो जाती है तो 6 मेने के अंदर उस सीट को भरना होता है वहाँ उपचुनाओ यह तरह से चुनाओ करवाना होता है तो ऐसा माना जा रहा है कि यहां से इन्हें लोक कि कोई आप लोग भरोसा नहीं कर सकते हैं कि कब किस पार्टी में सामिल हो जाएं देखिए इनी की बात नहीं कर रहा हूं हर किसी की आप देख लिए आपको उत्तर प्रदेश में देखने को बिल जाएगा कि बेटी किसी और पार्टी में है बाप किसी और पार्टी में है पत इसकी राढ़्धनी की बात करें तो को लकाता है राद्धनी और आप देखें के तो यहाँ विधान सभाप में आपको 294 नेकने को मिलेगी लोग सभाप में 22 सीतने को मिलेगी और राज्य सभाह में 16 ले सीटें देखने को मिलेगी और अगर हम लोग सत्तु घंट रिना के जनम की बात करेंगी कहां हुआ था तो पटना बिहार में हुआ था इनका जनम यह भी आप लोग याद रखेएगा और बिहार के बारे में कुछ बता देते हैं आप सभी जानते हैं कि पटना राजधानी है बिहार की और यहां आप देखेंगे तो बिधान सभा में 240 सीटे हैं बिधान परिशाद में 75 सीटे हैं यहां लोग सभा में 40 सीटे हैं राज्य सवा में 16 सीटे हैं चली अब हम लोग बात कर लेते हैं सत्तूगन सनहा के बारे में इनके बारे में एक सामन जानकारी देख लेते हैं अगर आपकी दिल्चस्वी होगी तो आप लोग जरूर इसे देख सकते हैं इनके वास्तवीक नाम की बात करें तो सत्तूगन प्रसाद सिनहा इनका नाम है और उपनाम आप देखते हैं न की आपके घर में एक आपका वास्तवीक नाम होता है कुछ लोग आपको इनका उपनाम है जनम तिथी की बात करें तो 9 दिसंबर 1945 में इनका जनम हुआ था और आप सभी जानते ही कि 1945 में हम लोग अंग्रेजों के गुलाम थे यानि कि आजादी के पहले आप देखेंगे सत्तूगंड सिन्हा का जनम हो जाता है और आप सभी जानते ही कि 1947 में हमें साथ सिन्हा इनके पिता और स्यामदेवी सिन्हा इनकी माता का नाम था अगर हम इनकी पत्नी की बात करें तो पूनम सिन्हा से इनकी साधी होती है विवाह होता है और अभिनेत्री हैं जो और पूर मिस यंग इंडिया भी रह चुकी हैं कौन पूनम सिन्हा अगर हम लोग सत अलाकीस रहा को भी आप लोग जानते होंगे अगर हम लोग सिक्षा की बात करें जर्णी कि सत्त्रूघन शित्तरूइध सिंधा की सिख्षा की बात करें तो इनोंने पण्रमण विज्ञान कॉलेजर से अपनी सिक्षा लई धरु फिर उसके बाद Film and Television Institute of India पूने से आगे की सिक्षा लेते हैं। सेक्षडे की उगता की बात करें तो अभिनय में इन्होंने कोर्स किया हुआ है, एक्टरिंग में, ठीक है? और बेवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि अभिनेता हैं, एक्टर हैं, और राजनिता हैं, पॉलिटिसेन भी हैं, ठीक है? तो इनकी अगर मूबियों की बात करें तो इनकी एक फिल्म थी साजन, ये 1989 की बात है, पहली मूबी थी इनकी, ठीक है? अपनी राजनितिक सफर की सुरुवाद की थी, 1992 में नई दिल्ली उपचुनाव में, अपने फुरीय मित्त और अभी निता, राजिस खन्ना की खिलाब इन्होंने चुनाव लड़ा था, और जिसमें सत्तुगन सिन्हा 25,000 मतों के अंतर से हार गए थे, और आप देखी कि इ जब भी इंटर्व्यू किया इन्होंने, तो कई बार इन्होंने इसका उल्लेग भी किया, कि हमने बड़ी गलती की हुई थी, अपने मित्रे के खिलाब चुनाव लड़कर, ठीक है, फिर आप देखें कि पिधान मंत्री अटल विहरी वाचपई सरकार की अंतरकत, एक कैमिन 2009 में आप देखेंगे भारतिये आम चुनाओ, बिहार की पठना साहिब लोकसभा चेत से इन्होंने जीत गर्ज की थी, और उन्होंने अभीनेता स्थेखर सुमन को कुल 3,12,642 मतों से पराजित किया था, यानि कि हराय था, 2009 में जो लोकसभा चुनाओ हुए थे ना, इसमें भी इन्होंने जीत हासिल की थी, और याद रखें, लोकसभा के चुनाओ आप देखते हैं कि डारेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है, लोकसभा सदस का चुनाओ, डारेक्ट जनता चुनती है, अगर आपकी उम्रे भी 18 साल हो चुकी होगी, तो मद्दाता सूची में आपका नाम जोड़ चागवा होगा, और आप लोग बोट देने भी जाते होगे, और अगर आप लोग उनको लोकसभा सदस का चुनाओ लड़ना है, तो आपकी उम्रे कम से कम 25 साल होनी चाहिए, और आप लोग लोकसभा का चुनाओ लड़ सकते हैं, फिर आंगे कि 2019 में भाजापा चोड़कर कॉंग्रेस का दामन ठाम लेते हैं, और पाटना साहिब लोग सबस्टी से चुनाओ लड़ते हैं, लेकिन हाल जाते हैं, मुझे यही समझ में नहीं आए, कि देखिए आप सोचिए कि 2019-2014 हो, इस समय मौदी लहर काफी तंगडी चल रही थी, लेकिन पता नहीं फिर क्यों इन्होंने बीजेपी को छोड़कर कॉंग्रेस में सामल हो गए थे, जो भी आपके यह, इनके जो भी मुसीवत, जो भी समस्या रही हो, ठीक हैं, अगर हम लोग इन्हें पुरुसकार भी मिले हुए हैं, कुछ, सत्तुगन से नहागों कुछ प पत्तिका द्वारा लाइब टाइम अचीवमेंट अवर्ड से सम्मानित किया गयाते हैं, 2007 में अब देखेंगे राष्टिये किसोर कुमार सम्मार से भी सम्मानित किया जा चुके हैं, 2011 में लाइब टाइम अचीवमेंट के लिए इन्हें पुरुसकार सिनबा जा जा चुका है फिर आप देखेंगे 2014 में भारतिय सिनामय में उत्किष्ट एउदान के लिए उन्हें आईफा अवोर्ड से भी सब्मानित किया जा चुका है और सत्तुगन सिना से कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं इन विवादों को भी याद रखेगा और देखें कि जब भी कोई इस तरह का विक्ती रहता है चर्चित विक्ती रहता है चर्चा में विक्ती रहता है तो आप देखें उससे उपलब्धियां भी रहती है उससे विवाद भी जुड़ना सोभा भी क्सी बात हो जाती है और समय समय पर सत्तुगन सिना विवाद इसपत बयानों से सुर्कियों में रहे हैं उनके बयानों से अभीताब बच्चन वो सत्दूगन सिन्हा में आपसी मद्भेद पाए गए अमिताब के द्वारा सत्दूगन सिन्हा को फिलिम सेट पर कई वाद चेताओनी भी दी गई परन्तु सत्दूगन द्वारा विवाद इसपत बयानों का दौर चलता सत्दूगन सिन्हा के बारे में अब यह चुनाव में किस तरह सी परफॉमेंस करते हैं क्या रिजल्ट रहता है यह तू आने वाला बक्ती बताएगा और आप लोग मुझे लगते हैं कि सोसल मीडिया के जवाने में जुड़े हुए हैं आप भी सोसल मीडिया पर होंगे तो आप लोग आसानी से इनके बारे में आँगे की जानकारी एकटी करते रहेंगे जानते रहेंगे तो अभी जो भी चर्चा में वेक दे रेंगे